नमस्कार, प्यारे विद्यार्थियों, हिंदी की कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन है मैं डॉक्टर शुब नरायन से सनातकुत्तर हिंदी सिक्षक आपके समक्ष हालावाद के कवी श्री हरिवन्सराय बच्चन द्वारा रचेत दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता के साथ प्रिस्तोत हूं प्रिये विद्यार्थियों जैसा कि आप सभी इस बात से अवगत हैं कि जीवन गतिशील व परिवर्तन शील है समय किसी की प्रदिक्षा नहीं करता समय के साथ चलना ही मानो जीवन की सार्थकता है आज हम इसी महत्व को प्रतिपादित करती कविता दिन जल्दी जल्दी ढलता है का रसा स्वादन करेंगे जो की कक्षा बारहवी के हिंदी केंदरिक पठेक्रम में संकलीत है प्यारे बच्चों इस कक्षा के पस्चात आप यह सीख पाएंगे कविता के तत्वों से परचित होकर अर्थ भाव एवं शिल्प को समझकर व्याख्या कर सकेंगे कवी द्वारा वरणित कविता के आशय वा संदर्भों को समझ कर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त कर सकेंगे कविता में वरणित भाव एवं अर्थ को अपने शब्दों में व्यक्त कर सकेंगे कविता की विशय वस्तु और कथे को समझ कर अर्थ वा भाव समझ सकेंगे कत्थि को समझ कर भाव स्पष्च करते हुए शिल्प सौंदर्य के तत्वों की भी पहचान कर सकेंगे विद्यार्थी की सौंदर्य परक अनुभूती एवं कल्पना शक्ती का विकास होने पर अपनी प्रतिक्रिया या राय दे सकेंगे साथ ही केंद्रिय माध्यमिक सिक्षा बोड की परिक्षा के अंतरगत प्रश्णों के स्वरूप को भी समझ सकेंगे आईए सर्वप्रथम दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता के कवी श्री हरिवंश्राय बच्चन जी के जीवन परिचय को जान लेते हैं श्री हरिवंश्राय बच्चन हालावादी काव्य के अग्रणी कवी थे मिटी का तन मस्ती का मन शनभर जीवन मेरा परिचय कहने वाले श्री हरिवंश्राय बच्चन का जन्म 27 नमंबर 1907 को इलाहबाद के नजदिक प्रतापगढ़ जिले के एक छोटे से गाउं पट्टी में हुआ घर में प्यार से उन्हें बच्चन कहकर पुकारा जाता था आगे चलकर यही बच्चन उपनाम विश्व भर में प्रसिद्ध हुआ बच्चन जी की आरंभिक सिक्षा दिक्षा गाउं की पड़साला में हुई उच्च सिक्षा के लिए वे इलाहाबाद और फिर कैम्ब्रिज गए जहां उन्होंने अंग्रेजी सहित्य पर शोध किया श्री हरिवंश्राय बच्चन ने 1941 इस्वी से 1952 इस्वी तक इलाहाबाद विश्व विद्याले में अंग्रेजी सहित्य का अध्यापन किया वर्ष 1955 में कैम्ब्रिज से वापस आने के बाद वे भारत सरकार के विदेश मंत्राले में हिंदी विशशग्य के रोप में नियुक्त हुए उमर खैयाम की रुबाईयों से प्रेरेत 1935 में छपी उनकी मधुशाला ने बच्चन जी को खूब प्रसिद्धी दिलाई आज भी मधुशाला पाठकों के बीच काफी लोग प्रिये है अंग्रेजी सहित कई भारतिय भाषाओं में इस काव्व का अनुवाद हुआ इसके अतरिक्त मधुबाला, मधुकलश, निशानिमंत्रण, मिलन यामिनी दो चट्टाने जैसी काव्व की रचना बच्चन जी ने की है वे 1966 में राज्य सभा के सदस्य मनोनीत हुए दो चट्टाने के लिए 1968 में बच्चन जी को सहित अकाद्वी पुरसकार मिला सहित में युगदान के लिए प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान, उत्तर प्रदेश का यस भारती सम्मान, सोवियत लैंड नहरुपुरसकार आदी से भी नवाजे गया बच्चन जी को 1976 में पद्व भुशन से भी सम्मानित किया गया चार खंडों में प्रकाशित बच्चन की आत्म कथा, क्या भूलूं, क्या याद करूं, निड का निर्मान फिर, बसेरे से दूर और तश द्वार से सुपान तक हिंदी सहित जगत की अमुल्ले निधी मानी जाती है बच्चन जी ने उमर खयाम की रुबाईयां, सुमित्रा नंदन पंत की कविताओं और नहरू जी के राजनितिक जीवन पर भी किताबे लिखें श्री हरिवन्श राई बच्चन जी का दिहान 18 जनवरी 2003 को मुंबई में हुआ आज हम इनही के द्वारा लिखी गई कविता दिन जल्दी जल्दी ढलता है का रसा स्वादन करेंगे दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता गीत विधा में लिखी गई है प्रतेक गीत के दो भाग होते हैं पहला इस्थाई और दूसरा अंतरा पहली पंक्ति जिसे बाद में बार बार दोहराया जाता है इस्थाई कहलाती है प्रस्तूत कविता में दिन जल्दी जल्दी ढलता है इस्थाई है कविता की शेश पंक्तियां आंतरा कहलाती है गीत में इस्थाई और आंतरों की सभी पंक्तियां गायन की अनुसार ले तथा छंद में बंधी होती है तुक का निर्वाह भी गीत की पंक्ति में होता है बच्चों आये कविता का आदर्श पाठ करते हुए पठ्थे वस्तों को समग्रता के साथ समझते हैं दिन जल्दी जल्दी ढलता है हुजाय नपत में रात कहीं मन्जिल भी तो है दूर नहीं यह सोच थका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है बच्चे प्रत्याशा में होंगे नीड़ों से झाक रहे होंगे यह ध्यान परों में चिडियों के भरता कितनी चंचलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है मुझसे मिलने को कौन विकल मैं हों किसके हित चंचल यह प्रश्न शिथिल करता पद को भरता और मैं विहवलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है आईए अब इस कविता के शब्दार्थों पर विचार करें प्रत्याशा अर्थात प्राप्त करने की आशा नीड अर्थात घोसला चंचलता यानि तिवरता तेजी विकल अर्थात व्याकूल दुखी हित मतलब के वास्ते भलाई शितिल यानि धीला मंद और अर्थात हिर्दै विहवलता यानि भाव आतूरता व्याकूलता प्रिये विद्यार्थियों प्रस्तूत कविता का मूल भाव कुछ इस प्रकार है दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता कवी के काव्य संग्रह निशा निमंतरण से लिया गया है यह एक प्रेम गीत है किसी प्रिये आलंबन या विशय के भावी साक्षातकार का आश्वासन ही हमारे प्रियास के पगों की गती में चंचलता वद तेजी भर देता है इसमें प्रेम की व्याकुलता का वर्णन हुआ है अपने प्रिये जनों से मिलने की चाह में ही पथिक के पाउं तेज तेज चलने लगते हैं पथिक रात होने से पहले अपने लक्ष तक पहुँच जाना चाहता है चिडिया का ध्यान घोसले में इंतजार कर रहे अपने बच्चों की तरफ है इसलिए उसके पंखों में चंचलता व गती आ जाती है परन्तु कवी के जीवन में ऐसा कोई नहीं है जो उसकी प्रतिक्षा करे इसलिए उसके कदम शिथिल हो जाते हैं यह कविता समय के साथ कुछ कर गुजरने का जज़बा भी लिये हुए है जीवन में गती का संचार तो लक्ष प्राप्ती की आशा के कारण ही हुआ करता है आईए कविता के पहले का व्यांश को समझते हैं दिन जल्दी जल्दी ढलता है हो जाए नपत में रात कहीं मन्दिल भी तो है दूर नहीं यह सोच थका दिनका पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है इसका व्यांश में कवी ने प्रत्यक्ष रूप से तो यात्रा करने वाले पथिक अर्थात राहगीर का चित्रण किया है परन्तो यह प्रतिकात्मक रूप से जीवन रूपी पथ यात्रा का चित्रण करता है जीवन रूपी दिन बड़ी तेजी से ढलता है मनुष्य के मन में चिंता है कि कहीं रास्ते में ही रात न हो जाए अर्थात जीवन का अंत लक्ष प्राप्ती से पुर्वी ही न हो जाए जबकि अभी मंजिल तक पहुँचना बाकी है इस कारण से वह लक्ष प्राप्ती की आशा में अपनी गती को बढ़ा देता है ताकि अंधिकार होने से पहले ही अपने लक्ष पर पहुँच जाए कहने का तात पर यह है कि समय सिमित है लक्ष प्राप्ती के लिए हमें निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए इस काव्यांश की भाषा एवं काविगत विशेस्ताएं यह है भाषा, सरल, सहज और भावा नुकूल है जिसमें खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग है द्रिश्च बिम्ब है, जल्दी जल्दी में प्रनुक्ती प्रकाश अलंकार है कविता, मुक्त शंद में रचित है, आशा वादी स्वर है और गीत शैली है आशा करते हैं कि आपको प्रथम काव्यांश का मूल भाव अच्छी तरह समझ आ गया होगा आईए, अब कविता के दूसरे काव्यांश का आनंद ले और काव्यांश के अर्थ को आत्म साथ करें बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीडों से जाक रहें होंगे, यह ध्यान परों में चुडियों के भरता कितनी चन चलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है आईए, अब इसका भवार्त समझें कवी पक्षियों के माध्यम से भी जीवन में समय की गतिशिल्ता व परिवर्तन शिल्ता को व्यक्त करता है चुडिया को संध्या होते ही यह चिंता होने लगती है कि उसके बच्चे उसके लोटने की राह देख रहे होंगे वे व्यकुल होकर घोसले से अपनी गर्दन निकाल कर माँ की प्रतिक्षा कर रहे होंगे चुडिया, दाना पानी, अर्थात, भोजन लेकर अपने घोसली की ओर आ रही होती है तो उसके मन में यह ख्याल आता है कि उसके बच्चे उसकी राह देख रहे होंगे वे घोसले में बैठ बाहर की ओर जाक रहे होंगे, उसकी प्रतिक्षा कर रहे होंगे जैसे ही चुडिया को यह चिंता सताती है, उसके पंखों की गती तेज हो जाती है वह तेजी से घोसले की ओर बढ़ना चाहती है चिडिया का लक्ष अपने भूखे बच्चों के पास पहुँच कर उन्हें भोजन और स्रक्षा प्रदान कराना है तात्पर यह है कि लक्ष ही हमारे प्रयासों में गती उत्पन करता है काव्यांश की भाषा एवं अन्य का विगत विशेस्ता है भाषा, सरल, सहज और भावा नुकोल जिसमें खड़ी बोली हिंदी का प्रयोग है द्रिश्य बीम्ब है, जल्दी जल्दी में पुनरुक्ती प्रकाश अलंकार है इस काव्यांश में भी आशावादी स्वर है आईए, अब कविता के तीसरे काव्यांश का रसासवादन करें मुझसे मिलने को कौन विकल, मैं हूँ, किसके हित चंचल यह प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर्मे विहवलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है अर्थात, इस काव्यांश में कवी कहता है कि उनसे मिलने के लिए कोई व्याकूलव बेचैन नहीं है तब वे किसके लिए शिग्रता करें बस यही प्रश्न उनके मन को उदास और तन की गती को शिथिल व कमजोर बना देता है अर्थात, कवी ने अपने एकाकी जीवन की कुंठा तथा प्रेम की व्याकूलता को व्यक्त किया है कवी कहता है कि वह संसार में अकेला है उससे मिलने के लिए कोई व्याकूल नहीं है उसकी उत्सुकता से प्रतिक्षा करने वाला भी कोई नहीं है इसलिए उसके पैरों में गती नहीं है यह प्रश्न कवी के पैरों को शिथिल कर देता है उसके हरदे में व्याकूलता भर जाती है जीवन का एकाकी पन और प्रिये की व्योग वेदना उसे अशांत कर देती है अर्थात जिनके जीवन में कोई आशा या लक्ष नहीं है उनके जीवन में चंचलता का संचार कम हो जाता है इस अन्तिम काव्यांश की भाशा एवं अन्य काव्यगत विशेस्ताएं इस प्रकार है भाशा सरल, सहज और भावा नुकोल खड़ी ब्योली हिंदी का प्रियोग मुझसे मिलने में अनुप्रासा लंकार तथा मैं हूँ किस के हित चंचल में प्रशना लंकार है काव्यांश में वियोग स्रिंगारस है द्रिश बिम्ब के द्वारा एकाखी जीवन बिताने वाले व्यक्ति की मनोदशा का वास्तविक चित्रण किया गया है आईए इस कविता का उद्देश से जानते हैं इस कविता में कवी ने समय रहते लक्ष प्रापती के लिए निरंतर प्रयासरत रहने की सीख दी है चिडिया का लक्ष अपने बच्चों को भोजन वो सुरक्षा प्रदान करना है, रागीर भी शाम ढ़लने से पहले अपने गंतव्य अर्थात लक्ष तक पहुँचना चाहता है, ठके होने के बावजूद भी प्रिये जन से मिलने की कामना से पथिक जल्दी जल्दी चलता है, जीवन में कोई लक्ष ना होने पर कवी की तरह शिथिलता और जड़ता आ सकती है, कवी ने वर्णन किया है कि इस दुनिया में कोई मेरा अपना नहीं है जो मुझसे मिलने के लिए बेचैन हो, फिर मेरा चित्य क्यों व्याकुल हो, किसके लिए चंचल हो, ये प्रशने मेर कदमों को शिथिल कर देते हैं, मन में निराशा और उदासी की भावना उमरने लगती है, यह गीत इस बड़े सत्य के साथ समय के गुजरते जाने के एहसास में लक्ष प्राप्ती के लिए कुछ कर गुजरने का संदेश लिये हुए है, अब आशा करते हैं, इस कविता की व विशय वस्तु से संबंधित प्रश्णों के उत्तर देने में आप सहजता महसूस करेंगे, सरप्रथम काव्यांश पर आधारित बहु विकल्पिये प्रश्ण उत्तर पर चर्चा करते हैं, तो प्रश्ण एक इस काव्यांश के रचाईता कौन है, ग शंशेर बहादूर सिं ख कुवर्न राइन, ग रगवीर सा है या ग हरिवंश्राय बच्चन और इसका उत्तर है ग हरिवंश्राय बच्चन प्रश्ण दो, पथमे रात होने के भै से कौन भै भीथ है? क चिडिया, ख कभी, ग बच्चे या ग राहगीर और इसका उत्तर है ग राहगीर प्रश्ण तीन चिडिया के बच्चे कहां से जहांक रहे हैं क पथ से, ख छत से, ग नीडों से या ग अंडों से और इसका उत्तर है ग नीडों से प्रश्न चार चिडिया के बच्चे घोंसलों से किस आशा से जहांक रहे होंगे क वर्षा की, ख खेलने की, ग भोजन की या घ उड़ने की और इसका उत्तर है ग भोजन की प्रश्न पांच मुझसे मिलने को कौन विकल में मुझसे किसके लिए प्रिक्त हुआ है क चडिया के लिए, ख रागीर के लिए, ग बच्चों के लिए या घ कवी के लिए और उत्तर है घ कवी के लिए दिन जल्दी जल्दी ढलता है पंक्ती में कौन सा अलंकार है क यमक, ख रूपक, ग उपमा या घ पुनरुक्ति प्रकाश और इसका उत्तर है घपुनुरुक्ति प्रकाश आईए कुछ लगुत रात्मक प्रश्ण उत्तर पर भी चर्चा कर लेते हैं प्रश्ण एक हुजाय नपत्मे रात कहीं यहां किस पत्थ की और कवी ने संकेत किया है उत्तर हुजाय नपत्मे रात कहीं के माध्यम से कवी ने अपने जीवन पत्की और संकेत किया है जिस पर वह अकेले चल कर अपना जीवन जी रहा है प्रश्न दो, पथिक के मन में क्या अशंका है? पथिक के मन में यह अशंका है कि घर पहुचने से पहले कहीं रात न हो जाए इसलिए वह जल्दी जल्दी चल कर अपनी मंजिल तक अर्थात कभी अपने जीवन पथ पर समय रहते लक्ष प्राप्ती तक पहुच जाना चाहता है प्रश्न दीन, पथिक के तेज चलने का कारण क्या है? उत्तर, पथिक के कदमों में गती व तेजी इसलिए है क्योंकि रात होने से पहले वह अपने लक्ष तक पहुचना चाहता है वह समय रहते अपने लक्ष को पाना चाहता है प्रश्न चार, दिन जल्दी जल्दी ढलता है के माध्यम से कभी क्या कहना चाहता है? उत्तर, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कि माध्यम से कवी समय की गतिशेलता वो परिवर्तन शेलता को व्यक्त करना चाहता है समय किसी की प्रतिक्षा नहीं करता, समय रहते लक्ष प्राप्ती की ओर अग्रसर होना चाहिए प्रश्न पांच, चिडिया के बच्चे किसका इंतजार कर रहे होंगे तथा क्यों? उत्तर है, चिडिया के बच्चे अपने माता पिता के आने का इंतजार कर रहे होंगे क्योंकि चिडिया माता पिता के पहुचने पर ही घोसलों में इंतजार कर रहे बच्चों को भोजन मिल सकेगा प्रश्निच 6 चिडिया के पैरों में चंचलता आने का क्या कारण है? उत्तर है चिडिया के परों में चंचलता आने का कारण यह है कि उसके बच्चे घोसले में भूखे उसका इंतजार कर रहे होंगे यह ध्यान इसके परों में गतिव चंचलता भर देता है वे अपने बच्चों को भोजन, स्नेह वा सुरक्षा देने के उदेश्च से जल्द से जल्द उसके पास पहुँचना चाहती है अब आप पाठ को पूरी तरह समझ गए होंगे इसलिए आपके ग्रिह कारे के लिए कुछ प्रश्न इस प्रकार है प्रश्न एक, कवी के मन में कौन-कौन से प्रश्न उठते हैं प्रश्न दो, कवी की व्याकुलता का कारण क्या है प्रश्न तीन, पथ और रात से कवी का क्या आश्य है प्रश्न चार, पथि के पैरों की गती कभी बढ़ जाती है और प्रस्ट पांच मैं हूँ किसके हित चंचल पंक्ती का भाव स्पस्ट केजिए। आशा करते हैं, अब आप इस पाठ के अधार पर पूछे जाने वाले प्रस्टों के सटीक उत्तर दे पाएंगे। हम आपके उज्वल भविश्य की कामना करते हैं। धन्यवाद।